गुडिवनिंग मेडम मेडम मेरा नाम परशान थे बोले परशान, यहां कैसे आना हुआ मेडम एक छोटी से प्रोलम है लेकिन शर्म आ रही है उसे आप से कैसे शेर करो देखे परशान जी मैं एक डॉक्टर हूँ और जब तक आप मुझे अपने दिल की सारी बाते कुल कर नहीं बताएंगे तो मैं कैसे आपकी प्रोलम सोल कर रहा हूँए आप इसके मुझे खुल के बताएए कि आपकी क्या प्रोलम है मेडम मैं एहंदाबाद में रहता हूँ जहां मेरा फ्लेट है मेरे फ्लेट के सामने दूसरे फ्लेट में एक और फैमिली रहती है महा पे हजबेंट वाइप रहते हैं और उनकी एक 12-13 साल की बेटी रहती है प्रोलम यह मेडम कि जब भी मैं अपने किसी काम से बालकनी की तरफ पाता हूँ तो उनकी वो 12-13 साल की बेटी अपने घर के सारे काम चोड़कर वो भी बालकनी पारा जाती है तो इससे क्या फरक परता है प्रशंद कि वो बेटी बालकनी में आज आप भी जा रहे हैं वो भी आ रहे हैं क्या वो आपको कुछ बोलती है लाइन मारती है या फिर छेड़ती है क्या प्रोब्लम है आपको मैडम प्रोब्लम तो वही है न क्या बेशक उसकी उम्र कम है लेकिन उसके देखने के तरीके और इशारे करने के तरीके बहुत अलग है अलग मतलब मैडम वो ऐसे रियक्ट करती है ऐसे देखती है जैसे कोई 18-19 साल की लड़की रियक्ट करती है जैसे 18-19 साल की लड़की किसी लड़के को देखकर एट्रेक्ट होती है उसे इशारे करती है उसे रोमेंटिक अंदाज में देखती है वो छोटी बच्ची उस अंद का माहौल पैदा होता है जिससे ऐसी बच्चियां इस तरह की हरकते करती हैं अट्रेक्ट हो जाती है या तो उस बच्ची ने कभी ऐसी कोई फिल्म देखी होगी अपने माबाब की है रहाज जरी में यह फिर अपने फ्रेंड्स से कुछ इस तरह की बाते करती होगी सवाविक है तो वो फिर इस तरह की हरकते बाहर आके जब कि उसे उस बारे में कुछ पदा नहीं होता है कि क्या रिलेशन होते हैं क्या क्या होता है उसको लगता है कि मुझे एक लड़के को देखना चाहिए उसके अंदर एक फिलिंग उड़ती है वो सकता है वो लड़की कि हरकते इतने जादा बढ़ गई हैं कि वो मुझे छेड़ती हैं गंदे गंदे इशारे करती हैं और आसपास का महोल समाजिक तानबाना ऐसा है कि अगर मैं उसकी तरफ कोई मैं रिपलाई करता हूं इशारा करता हूं तो लोग मुझे ही दोशी ठेराएंगे अब समझनी याता है मैं क्या करूं उसके कैसे समझाओं अगर मैं किसला करता हूं इस बारे में उसके माबाप से भी बात करता हूं तो वो लोग मुझे हैं गेया कि तुम गलत हूं लेकिन अव समझनी आता कि हमारे हिंदुस्तानी जो लड़किया होते हैं, वो 12-13 साल में उनको जिस तरह से पीरण होना शुरू हो जाते हैं, तो उनके अंदर एक अजीव सा अट्रेक्शन होता है, ठीक है, चेंज आना शुरू हो जाते हैं, जैसे किसी की तरफ अट्रेक्ष्ट होना, उनके अंदर सवाल उठना, क्योंकि हमारे यहां लड़कियों की शादी, कई बार 15-16 साल में भी करनी जाती है, क्योंकि वो घरवाले सोचते हैं, उस वक्त की वो जवान हो चुकी है, ठीक जिस तरह आपने बताया, कि लड़की की उमर 13-14 साल है, वो पूरी तरह अभी त्यार नहीं है, लेकिन फिर भी उसके अंदर एक feelings है, एक सवाल है, एक attraction है, जो आपको देखकर वो अपनी feeling share कर रही है, समझ रहे हैं, उसका motive कोई गलत नहीं है, कि आपकी तरफ या आपको line मार रही है, या फिर क्या है, या फिर आप उससे शादी करोगे, सम्तिं सम्तिं, ऐसा कुछ नही लेकिन हा में ये कह सकती हूँ कि घर का माहूल शायद ऐसा रहा होगा, जिससे लड़की इस रहा की तरफ जाए, आप एक काम करें, आप उनके घर जाएं, उसके पेरेंट से ये बात करें, कि लड़की की activities इस तरह की है, आप इस तरह शांतना बैठें, हो सकता है कि आप उस लिजिकल रिलेशन क्या होते हैं, अट्रेक्शन क्या होते हैं, जब उसे कोई जानकारी नहीं है, तो हो सकता है, आप भी समझ रहे हैं कि लड़की जात है, कोई पी इसका फायदा उठा सकता है, तो आपका इसका फ़र्ज बनता है मिस्क्रा पशांत कि आप उनके घर जाए यह भी समयात है, और देखें कि उनके घर का माहुल किस तरह का है, उस पर कोई गलतवार से इफेक्ट इस तरह का डाल रहे हैं, यह फिर उसके घर का माहुल इस तरह का है, कि लड़की उस तरफ जा रही है, य आपको उनको देख एँ कि पराइशन से बात करने होगी, अगर पर आप ना बात करें तो आप इतना कर सकते हैं कि उनके पर लेताach podobालोइन के एक बार मुझ से Mindered by the इस Medam मैं यू एक अपको बताया हूए मैं एहंमदाबाद में ख़त रहता हूँ और वह फैमिली कि आपके कहने के कोड़िंग में उनने दिल्ली कैसे लेकर आ सकता हूं यह प्रोलम है तो आप उनसे मिलके जो मैंने बाते आपको बताई आप उनसे शेर तो कर सकते हैं जी बिल्कुल मेडम ठीक है मेडम जैसे आपने मुझे एडवाइज किया है मैं एक बार उसके पैंट से के देखता हूं अगर वो बात कर लेते हैं ठीक है नहीं तो मैं फिर आपसे उनकी फोन पर जरूर बात करा दूंगा आप प्लीज उन्हें समझा देगा मैं इस बड़ी दुविदा से निकल जाओंगा में ठीक है परशांद आप चिंटा मत करो और जाईए और उनसे बात की जी उनका क्या रिस्पॉंस होता है आप मुझसे बात करा दीजिएगा मैं इसा घपराने वाली और कोई बात नहीं है ठीक है ठीक है मैंदम ओके थैंक यू मैंदम आपने बहुत बड़ी प्रोन सोब कर दी मेरी ओके थैंक यू मैंदम थैंक यू